ठोस एवं अर्ध चालक युद्धियां इसके अंतरगत हमने कल ट्रांजिस्टर कैसे बनता है ट्रांजिस्टर कितनी प्रकार के होते हैं ट्रांजिस्टर की जो क्रिया विधी होती है इसके बारे में हमने विस्तार से पढ़ा और उसके साथ साथ हमने इस बारे में भी देखा कि परिपत के अनुसार ट्रांजिस्टर तीन प्रकार के होते हैं एक तो उभेनिस्ट आधार परिपत और दूसरा उभेनिस्ट उसर्जक परिपत और तीसरा उभेनिस्ट संगरहाग परिपत जिसमें से हमने दो के बारे में विस्तार से अध्यान किया और एक उसे आप उचकक्छामरोज का अध्यान करेंगे तो उभैनिष्ट जो आधार परीपत होता है उसमें ट्रांजिस्टर PNP और NPN किस प्रकार से कारे करते हैं इसके बारे में हमने देखा उसी तरीके से उभैनिष्ट अधार परिपत में NPN ट्रंजिस्टर किस प्रकार से कारे करता है इसके विसेवें भी हमने विस्तार से अध्यन किया इसके साथ साथ हमने उभैनिष्ट उस सर्जक जो परिपत है उसमें PNP और NPN ट्रांजिस्टर की क्रियाविधियों के बारे में भी हमने विस्तार से अध्यन किया इसमें तीन प्रकार के जो धाराएं होती है धारा IB है ना और धारा IC और धारा IE इन तीनों की विस्तार से अध्यन किया और पाया की IE जो धारा होती है वह बराबर होती है IB धन IC धारा ठीक इस प्रकार हमने कल के जो कक्छा है उसमें हमने क्या किया ट्रांजिस्टर की जो क्रियाविधि होती है परिपत के नुसार इस पर हमने विस्तार से चर्चा किया आज हम इस विभीन बिंदों के बारे में क्या करेंगे अध्यन करेंगे कि ट्रांजिस्टर जो होता है वह प्रवर्धा के रूप में कारे करता है ठीक अब इसका जो है ट्रांजिस्टर का प्रवर्धा के रूप में हम अनुप्रियोग के अंतरगत PNP ट्रांजिस्टर का प्रवर कोद लाप, वोल्टेज लाप वा सक्ति लाप इसके विशाय में भी अध्यन करेंगे तो सरुपत हम हम जो है ट्रांजिस्टर का प्रवर्धक के रूप में अनुक्रियों देखेंगे ट्रांजिस्टर का प्रवर्धक के रूप में अनुक्रियों सबसे पहले हमें यह जानने की आउसकता है कि प्रवर्धक यनि क्या होता है प्रवर्धक यनि इंगलिस में इसे कहते हैं एम्पली फायर ठीक है प्रवर्धक यनि क्या होता है एम्पली फायर है ना यनि जब हम ट्रांजिस्टर में क्या करते हैं जो दुर्बल प्रकार की जो सिगनल होती है उसको जब हम देते हैं तो वह सिगनल की क्या कर देता है उसकी सक्ति को क्या करता है बढ़ा देता है उसको हम कहते हैं कि ट्रांजिस्टर ने क्या कर दिया सिगनल की सक्ति को प्रवर्धित कर दिया बढ़ा दिया है ना तो ये जो ट्रांजिश्टर होता है वह किस प्रकार से प्रवर्धा के रूप में कार्य करता है इसके बारे में हम अभी देखेंगे तो इसमें जो है आप देख सकते हैं हमने उभैनिष्ट उस्सरजक परिपत देखा था इसमें ये जो छेतर होता है ये बी और ये जो छेतर होता है रहे सि होता है इ Blade in दू कि ट्रांजिश्टर के जिसय में देखें अ rein कि आजो है पहले इसके इसके हम क्याश्ट कर लेते हैं परिभाशा कर लेते हैं कि इसके उप्राम अंतिश्ट में देखेंगे तो प्रवरधक किसे कहते हैं प्रवरध uw जब प्रत्यावर्थी धारा या प्रत्यावर्थी ओल्टेज है ना? जब प्रत्यावर्थी धारा या प्रत्यावर्थी ओल्टेज की सक्ति को बढ़ाने की क्रिया क्रिया क्या कहलाता है? प्रवर्थन कहलाता है यहाँ प्रवर्थन देख लेते हैं प्रवर्थन करना मतलब क्या होता है? जब प्रत्यावर्थी धारा या प्रत्यावर्थी ओल्टेज की सक्ति को बढ़ाने की क्रिया होता है अब जो प्रवर्थक होता है, वो क्या होता है? प्रवर्थक ऐसा उक्करन या ऐसी युक्ति या इसी को कहते हैं ऐसा उक्करन जो प्रत्यावर्थी धारा या प्रत्यावर्थी ओल्टेज की सक्ति को बढ़ा दे या प्रत्यावर्थी ओल्टेज की सक्ति को बढ़ा देता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रवर्थक कहते हैं ठीक है? प्रवर्थक या ऐसी युक्ति या ऐसा उक्करन जो क्या करता है? प्रत्यावर्थी धारा या प्रत्यावर्थी ओल्टेज की सक्ति को क्या कर देता है? बढ़ा देता है उसको हम क्या कहते हैं प्रवर्धक या amplifier कहते हैं amplifier का प्रियोग हम दैनिक जीवनों में करते हैं signal की सक्ति को बढ़ाने के लिए ठीक है जैसे उधारन के लिए आपने देखा होगा कि आपके यहाँ जब कारिकरम होता है तब आप के यहाँ आवाज को दूर तक ले जाने के लिए कुछ उपकरलो का प्रियोग करते हैं ठीक है तो जैसे हमको अपना आवाज दूर तक ले जाना है दूर तक पहुँचाना है तो हम जो है जूकि हमारा जो आवाज है वो कुछ ही दूरी तक जा सकता है लेकिन वहां पर amplifier का जब उपयोग करते हैं तो वहां जो signal होता है या जो हमारी आवाज होती है वहां काफी दूर तक जा सकती है इस प्रकार यह जो amplifier है इसका हमारा देनिक जिवन में उपयोग होता है और जितने भी electronics जो parts होते हैं जितने भी electronics उपकरा होते हैं यहां पर इनक amplifier का क्योंकि जाता है ताकि जो signal input में जा रहा है निवेस हो रहा है वो दुर्बल है उसकी सक्ति को क्या कर दे प्रवर्धित कर दे उसकी सक्ति को बढ़ा दे ठीक है तो इसके अंतरगत हम सबसे पहले देखेंगे ट्रांजिस्टर का प्रवर्धक की रूप में प्रियोग प रूप में रूप में अनुप्रियोग ठीक है इसका जो डाइग्राम है या जो पिच्चर है वो इस प्रकार से बनेगा ठीक ये वाला भाग आपको पता है ये बेस होता है है ना उसर्जर्ग परिपत इसमें ये जो भाग होता है कलेकटर को दिखाता है और ये भाग जो होता है कि इसको प्रदर्शित करता है एमीटर को यहांसे एक सीरा इस प्रकार से निकलता है ये दूसरा यह इस प्रकार से बेज का सीरा और ऐसे जो है यहाँ पर यहाँ पर बैटरी जो है जुड़ा होता है तो यह जो भाग है P N P की बात कर रहे हैं इसलिए क्या हो जाएगा P यह वाला भाग N और यह वाला भाग P P मतलब प्लस ठीक है बैटरी का जो यह जो सीरा है यह जो भाग है इसको B से दिखाते हैं B B E और यह कैसे जुड़ा होता है यह हमेशा अग्र में जुड़ा होता है ठीक है ना तो यह हो जाएगा आपका चूंकि यह प्लस है तो अग्र भीAS क्लति में यह को सुक्ति एधर माइनस ठीक है यह प्लस तो यहां पर क्या कि प्लस से जोड़ दिये इसी प्रकार को हुझा चुन कि हमको क्या करना है एक सिगनल देना है ट्रांजिस्टर में जो विक होता है और उसको क्या कर दिया जाए उसको legitim आ प्रवर्धित कर देता है बढ़ा देता है तो उसके लिए यहां पर हम क्या करेंगे एक निवेसी इंपुट यहां पर दिया जाता है यह होगे आपका प्रत्यावर्ती धारा या प्रत्यावर्ती ओल्टेज जिसको हम क्या करेंगे यहां पर निवेस कराएंगे और फिर यह आउटपुट में हमको बढ़ा हुआ इसका जो है यह प्रवर्धित जो रूप है वो मिलता है amplifier मतलब amplitude को क्या कर देता है बढ़ा देता है इस भाग को क्या कर देता है बढ़ा देता है ठीक है और वो उसकी जब ये बढ़ जाता है ये amplitude बढ़ जाता है तो वो कैसे हो जाता है प्रवर्दित हो जाता है उसकी सत्ती कैसे हो जाती है बढ़ जाती है ठीक है ना तो इस तरीके से ये अपना प्रत्यवर्ती प्रत्यवर्ती धारा या क्या होता है प्रत्यवर्ती वोल्टेज जिसको क्या क्या जा रहा है हापे निवेज कराया जाता है जिसको हमको क्या करना है हापे निवेज कराना है अब इसको हमको क्या करना है आउट्पुट में लेना है इसमें जाने के बाद ये प्रवर्दित होगा तो इसको हमको कहाँ लेना है आउट्पुट में लेना है तो आउट्पुट में लेने के लिए यहाँ पर हम एक लोड जिसको कहते हैं आर लगा देते हैं ठीक है इस प्रकार ये जो होगा निर्गत ये लोड में हम प्राप्त करेंगे निर्गत सिगनल ठीक है जो भी हमको सिगनल प्राप्त होगा उसे हम निर्गत सिगनल करते हैं अब आपको मालूम है कि यहां जो बैटरी का सीरा होता है वो किस तरीक से जुड़ा होता है धी और यह कलेक्टर और एमिटर के बीच जुड़ा होगा है इसलिए इसको भी इसी कहते हैं है ना और कैसे जुड़ा होता है यह पश्र भीनती में जुड़ा होता है हमने देख लि जो माईनस क्या हो जाएगा माइनस है ना और यह पलस के बैटरी को इस तरीक युथ से भी दीखा सकते हैं तो यह जो सीरह होता है ये पलस मायनस से जूड़ जयता है याने रिवर्स उल्टा पस्च भी इनती में होता है है ना तो इस प्रकार इसको जोड़ देते हैं और यहां पर हम जो यह निवेसी जो सिगनल यहां पर इंपुट होगा यहां अंदर जाएगा यह इसको लोड में हम यहां पर क्या कर लेंगे निर्गा सिगनल प्राप्त कर लेंगे ठीक अब जो है इसकी क्रिय विधी के बारे में देखें तो यदि इसमें IC धारा प्रवाहित होती है तो आउट्पूट जो निर्गा सिग्नल का जो आउट्पूट वोल्टेज हम प्राप्त करना चाहते हैं उसको हम किस तरीके से दिखा सकते हैं आउट्पूट जो होता है VC जिसको इस लोट के सीरो में प्राप्त करना चाहते हैं उसका जो मान होता है VEC और IC और बाहर का जो प्रतिरोधिये लोट जो होता है इसके मान पर निर्भर करता है ठीक है जो voltage हम यह हमारा कौन सा voltage है नियोसी voltage है और यहाँ पर हमको कौन सा voltage प्राप्त करना है निर्गत voltage प्राप्त करना है निर्गत voltage को यदि हम Vc से दिखाए तो Vc is equal to होता है Vec minus Ic into R Vec minus Ic into R ठीक है अब यहाँ पर इस चीज को इसपश्ट होना जरूरी है कि यदि हम Ic के मान जो है Vc का मान जो है Ic के मान पर कैसे निर्भर करता है ठीक है आप यहाँ पर देख रहे हैं कि Ic का मान यदि आपको अधिक प्राप्त होता है तो Vc कैसा होगा? कम यानि इसे ultra relation है Ic यदि अधिक मिलता है तो Vc कैसे मिलेगा? कम मिलेगा और Ic कम मिलेगा तो Vc अधिक मिलेगा ठीक है इसको आप देख सकते हैं यदि आपका Vc कमान दस है और Rhin Ic कमान इसका पूरा क्या हो गया? 5 हो गया Ic कमान ठीक है? तो Vc कितना मिलेगा? VC मिल जाएगा 10 रिन 5 मतलब 5 ठीक अब इसी तरीके से इसको मान को बढ़ाते जाएए IC का मान इदी आप 6 कर दे तो VC कितना मिलेगा कितना मिलेगा 4 इसी तरीके से आप उनहां IC के मान को बढ़ा दीजिए कितना बढ़ाएए 6 से 7 कर दे तो VC कितना मिल जाएगा, Ic बढ़ेगा, तो VC क्या होगा, कम होगा, या, ये कम होते जाएगा, तो VC कैसे होते जाता है, बढ़ते जाता है, ठीक है, यह ने, आप यह Xxaë को गया होगा, कि, जैसे-जैसी, IC का मान बढ़ता है वैसे वैसे VC का मान कैसे होने लगता है कम होने लगता है ठीक है या IC कम होगा तो VC बढ़ेगा विपरित जो है इनके बीज में संबंध होता है ठीक तो जो हमको निर्गत सिगनल प्राप्त करना है वो है आपका VC, VC is equal to क्या होता है यहाँ जो बैटरी का जो सीरा जो लगा हुआ बैटरी है VEC minus IC, यह IC धारा और यह load जो R है इनके गुड़न फल है ना, इस संबंद के द्वारा दिखाया जाता है कि VC is equal to VEC minus IC into R ठीक, अब इसकी क्रियाविधी देखें जब इस पर प्रथम अर्ध चक्र क्या होता है, input होता है कौन सा अर्ध चक्र? प्रथम अर्ध चक्र जब इस पर क्या होता है, input होता है इस प्रकार से clear है? है ना, जब यहाँ पे जाता है तो आपको मालूम है कि यह कौन सा भाग है? अर्द्य चक्र का धन भाग है और हमारा जो बेस है वो क्या है एन है एन है मतलब कौन सा भाग है रिन भाग ठीक है ये धनात्मक अर्द्य चक्र जो है वो धन है और हमारा जो बेस है जहांपी ये प्रवेस कर रहा है वो कैसा भाग है रिन भाग ठीक यह तो द्रेंश जब इसके अंदर इंपूट होता है तो द्रान- और डिन विप्रित करिया हो गया TirES यह ढंद और रिन इस अगर अभी नथिक किरिया को क्या कर देता है धीमा कर देता है धीक difon मिलेगा उसका मान भी कैसा हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है एक बार फिर से देखें जब धन रिन में जाता है तो यह जो अगर अभिनती की क्रिया है वो क्रिया विधी क्या हो जाता है धीमा हो जाता है और जब यह धीमा हो जाएगा तो आईसी धारा कम आनुभी कैसे मिलेगा कम मिलेगा जब आईसी धारा कम होता है तो वीसी कैसा हो जाएगा बिल्कुल सहीं क्या हो जाएगा अधीक जब IC कम हो जाता है तो VC कैसा हो जाता है अधीक हो जाता है अब यहां पर देखें कि यह बैटरी के किस सीरे से जुड़ा हुआ है जो वोल्टेज हम VC जो प्राप्त कर रहे हैं वो बैटरी के कौन से सीरे से जुड़ा है रिन सीरे से है ना कौन से सीरे से जुड़ा है रिन सीर अधीक रिणात्मक पतलब नीचे की वर चक्र ठीक है यह इस प्रकार से इस प्रकार ठीक अब आप यहां पर देख पाएंगे कि यह प्रथम अर्ध चक्र का आप यह अधीक है और यह धनात्मक था और यह कैसा प्राप्थ हुआ हमको रिणात्मक इन के बीच पेका कोने कोण अंतर गया 808 kчक यह धन उपर वाला भाग और यहां पर कौन सा भाग प्रांप्त हुआ हा ठीक है तो इस प्रकारिम के बीच में कितने अंस का कोण बनता है एक स्वस्री अंस का कोण बनता है कौन से अर्ध चक्र में प्रथम अर्ध चक्र में अब दूती अर्ध चक्र की बात करें ठीक है तो जो दूती अर्ध चक्र है ये वाला भाग ये कैसा है ये और दो कि क्रिया को देड़ यह एंड़ी अध्युकुने कौने ग्रिलनेता में ऊक्षेसह indem इस में Examoda को देडी और दो प्युक्ति आघ्या देते हैं तो यहां पर जो चलेगी वो क्या हो जाती है बढ़ जाती है और जिससे यहां आउट्पूट में मिलने वाला धारा भी क्या हो जाता है बढ़ जाता है यहने IC धारा भी क्या हो गया, second चक्र में, IC धारा कैसा हो गया, second चक्र में, बढ़ गया, IC धारा कैसा हो गया, बढ़ गया, IC बढ़ जाएगा, तो VC क्या हो जाएगा, कम हो जाता है, है ना, very good, क्या हो जाएगा, कम, ठीक, IC के बढ़ने से VC का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठी क्योंकि ये इसके रिन सीरे से जुड़ा हुआ है इसलिए क्या लिख सकते हैं इसको कम रिनात्मक इस सीरे को हमको पढ़ना है यहां जो लिखा है पहली बार हमने पढ़ा अधीक अधीक के बाद रिनात्माक क्योंकि रिन सीरे से जुड़ा है उसी प्रकार सेकेंड बार हमने पढ़ा कम चुकि रिन से जुड़ा हुई उसलिए रिनात्माक ठीक है कम रिनात्माक मतलब क्या होता है कम रिनात्माक मतलब धनात्माक कम रिनात्मक मतलब धनात्मक पहले जो हमने देखा था अधिक रिनात्मक का टात्परी क्या होता है रिनात्मक चक्र है ना रिनात्मक चक्र और कम रिनात्मक का मतलब क्या हो जाएगा धनात्मक चक्र ठीक है इसलिए अब जो हमको चक्र आउट्बूट में प्राप्त होगा वो कैसा होगा इसको इस प्रकार से देख सकते हैं ठीक तो यहाँ पर आप पाएंगे कि यह जो दिन चक्र है द्यात्मक अर्द चक्र है यहाँ पर हमको कैसा प्राफ्ट होता है उपर की और इसका जो amplitude है उसका जो आयाम है वो कैसे मिलेगा बढ़कर मिलेगा और इनके और इनके 180 का एंगल बनता है ठीक है इस तरीके से यह जो PNP transistor होता है वहाँ प्रवर्धक की रूप में कार्य करता है तो हमने PNP transistor में अभी इस बात को देखा कि किस प्रकार से इसमें कारेविधी होती है है ना कि प्रथम अर्ध चक्र जैसे ही input होता है इसका धन चक्र जब जाता है तो धन और रिंड बीप्रित होने की कारण से इसकी क्रियाविधी धीमी हो जाती है और धीमी होने के कारण से IC कमान भी कम मिलता है और कम मिलने से VC कमान कैसा हो जाता है बढ़ जाता है अधिक मिलता है अधिक और चुकी इसके बैटरी के रिंट से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको क्या खते है अधिक रिनात्मक अधिक रिनात्मक से ताथ पर है रिनात्मक चक थीक तो इसलिए हमको यह जो चक्र है वो होता है पराप्थ होता है ठीक उसी तरीके से दूसरा जो है जब रिनात्मक अर्द चक्र इसमें प्रवेस करता है तो यह और यह रिन के कारण से अगर अभीनति की क्रिया बढ़ जाती है और यह क्रिया बढ़ जाएगी तो IC धारा कमान भी हमको अधिक मिलेगा IC यदि अधिक होता है तो BC कमान कैसा हो जाता है कम हो जाता है और यह रिन से रे से जुड़ा हुआ है इसलिए कम रिनात्मक कम रिनात्मक मतलब धनात्मक चक्र हमें प्राप्त होता है ठीक है और इसमें हम देखे कि पहले वाला जो चक्र है वो धनात्मक है तो यहां पर क्या मिलता है हमको रिनात्मक मिलता है है और रिनात्मक जब चक्र यहां प्रवेश करता है तो क्या मिलता है धनात्मक इस प्रकार इनके जो बीच में कोण बनता है वो एक स्वासियंस का कोण बनता है ठीक है और यहां इस पश्ट दिख रहा है आपको कि यह जो है इसके आयाम जो होते हैं कम होते हैं यह वीक होते हैं दुर्बल होते हैं और यह जब ट्रांजिस्टर के अंदर जाता है तो उसको क्या कर देता है सिगनल को प्रवर्धित कर देता है बढ़ा देता है है ना तो यह हो गया PNP ट्रांजिस्टर का प्रवर्धत की रूप में अनुप्रियोग कि ट्रांजिस्टर जो है किस तरीके से एक दुर्बल सिगनल को क्या कर देता है प्रवर्धीत कर देता है उसकी सक्षी को बढ़ा देता है अब हम NPN ट्रांजिस्टर की क्रिया विधी को इसमें देखेंगे ठीक है NPN दूसरा NPN ट्रांजिस्टर का प्रवर्धत की रूप में रूप में अनुप्रियोग ठीक है अनुप्रियोग तो इसके लिए पहले हम क्या करें इसी प्रकार ग्राब बना लेते हैं उभाई रिष्टर उस सर्जक परिपत में यह भाग बेस यह भाग कलेक्टर और यह भाग एमीटर यह इसके सीरे इस तरीके से इसे हम ले लेते हैं एन पी एन एन पी एन इसी प्रकार इसमें चुकि हमको आउट्पुट प्राप्त करना हैं इसलिए यहां पे हम लोड़ लगाज़ें प्रतिरोड यहां पी लोड़ लगा दिए प्रतिरोड जहां आर है और यह बैटरी का यह दूसरा सिरा और इस लोड़ में हमको क्या करना है आउट्पुट प्राप्त करना है निर्गत सिगनल प्राप्त करना है ठीक है और यहां पे जो है हम क्या करते हैं यहां पे इंपुट देते हैं जो हमारे पास प्रत्यवरती वोल्टेज या जो धारा होता है उनका क्या करते हैं यहां पे हम इंपुट कराते हैं यह जो है बैटरी का सीराथ चुकि B और E के बीच में है इसलिए इसको भी भी इसे दिखाते हैं और यह जो है उसर जक्वाला जो भाग है एन है याने की रिनात्मक है इसलिए इसको कैसे जोड़ते हैं क्योंकि हमको इसको अग्रा भी नतीम रखना है इसलिए सिधा रिन है तो किसे जोड़ते हैं रिन से है ना रिन है तो रिन से अब यह वाला जो भाग होता है इसको हमें पश्र भी नतीमी रखते हैं है ना तो यहां पर यह जो है एन एन मतलब रिन उसको उल्टा जोड़ दें धन से इनको किसे जोड़ देते हैं धन से इस प्रकार्शी से जोड़ देते हैं और आउट्पूट जो होगा उसको हम कहां से प्राप्त करते हैं यह जो लोड लगा हुआ है यहां पर हम आउट्पूट को प्राप्त करेंगे ठीक है तो यह जो प्रथम आर्धि चक्र होता है जैसे ही यहाँ पे input होता है, अंदर जाता है, यहाँ पे, तो आप base में यह क्या करता है, प्रथम अर्ध चक्र, जब जाता है, base आपका किस से बना हुआ है, P से, P मतलब प्लस, यह वाला भाग किस से बना है, P से, इस पस्ट है, है न, P मतलब प्लस, ठीक, तो पहला प्रथम अर्ध चक्र जैसे ही यहाँ जाता है, यहने, base में जाता है, प्रथम अर्ध चक्र, तो यह धन, और यह क्या हो गया, धन, यहने, इसकी क्रिया विधी को कैसे कर दिया, अग्रा भीनिति क्रिया विधी को बढ़ा दिया, ठीक है, प्लस, प्लस, कैसे करता है अग्रा भीनिति को और ज़्यादा बढ़ा देता है तो यह जो अगर अभिन्यति जब बढ़ जाता है तो यहां के जो क्रिया विधी होती हुए बढ़ जाती है और बढ़ने के बाद यहां से जो धारा हमको प्राप्त होता है आइसी धारा उसका विमान बढ़ जाता है ठीक है हम आउट्पूट में क्या प्राप्त करने वाले हैं निरगात वोल्टेज वी सी इसका मान जो होता है वो किन किन बातों पर निर्भर करता है यह वाली बैटरी भी जो कि किसके मध्य लग है वी सी ए है ना यह वी इसी तो वी सी इ माइनस आइसी इंटू आर जो हमने पी औन पी में देखा है सेंव वही चीज है ना तो जो आउट्पूट वोल्टेज हम प्राप्त करने वाले हैं उसका मान वी सी इस इकोल टो वी सी इमाइनस आइसी इन्टू आर होता है अभी हमने देखा कि जब धनात्मक अर्द च जाता है आई-टिक हो जाता है तो वी ऽी क्या होगा जाता है तो यग hybrid कम मिला अब यह जो है बैटरी के यह जो जो लोड है वह बैटरी के कौन सीष्ट है धन सीष्ट覺 वह है तो हम लिखेंगे कम धनाटमक मिला है कि कमधनातमक का तात्परी क्या होता है रिनात्मक चक्र कौन से चक्र प्राप्थ होगा रिनात्मक रिनात्मक चक्र ठीक है कम धन अत्मक से तात्परी क्या होता है रिनात्मक चक्र यह जब हम धन अर्ध चक्र दे रहे हैं तो हमको कौन से चक्र प्राप्थ हो रहा है यहां आउट्पूट में रिनात्मक अर्ध चक्र हमको प्राप्थ हो रहा है जिसका आयाम कैसा है निवेसी सिगनल की अपेक इचा अधीक है ठीक है और यहां भी आप देख सकते हैं कि ये धन अर्ध-चक्र है और वहांपे हो मुझी अर्ध-चक्र पाप्त हो रहा है इसके मतलब है कि इनके बीज बनने वाला कूण कैसा है 1806 तो आप देख सकते हैं कि यह जो है रिन और धन भीपरित है ना isकी क्रिया को कैसे कर देते हैं धीमा कर देते हैं यह क्रिया जब यहां पर धीमा हो जाता है तो IC धारा का मानदी कैसा मिलता है हमको कम मिलता है और जब यह कम मिलता है तो VC कैसा हो जाता है VC अधीक हो जाता है तो दूसरे भाग में देखते हैं कि VC कैसा हो गया अधीक हो गया जो output voltage हमको मिलने वाला है वो कैस धनात्मक, अधीक धनात्मक मतलब कौन सा चक्र? धनात्मक चक्र, है ना? तो इस तरीके से जो है, क्या मिलेगा हमको धनात्मक चक्र जो है, प्राप्त होगा, ठीक है? है ना? और इसको कैसे दिखा सकते हैं? इस प्रकार से हम इसको दिखा सकते हैं, ठीक है? तो द्वीती अर् 醒тор जो हमने क्या लिया था रिणात्मक लिया था रिनात्मक जब जाता है है रखा ना तो हमको कौं सन मिलता है धनात्मक रखार्टर क्राप्त होता है इस प्रकार इनके बीज बनने वाला kort 180 का होता है ठीक है तो इस प्रकार यह जो ट्रांग्जिस्टर होता एन पी एन ट्रांजिस्टर यह क्या कर देता है इस सिगनल को कि सक्ति को क्या कर दे रहा है बढ़ा दे रहा है यह क्रिया प्रतेक चक्र में चलेगा और हमको आउट्पूट में बढ़ी बढ़ी हुई जो सक्ति वाला सिगनल है वो हमें प्राप्थ होगा इस प्रकार यह जो ह ट्रांजिस्टर वो किसके रूप में काम करता है प्रवर्धक के रूप में कार्य करता है तो जितने भी एलेक्ट्रोनिक्स उपकरण होते हैं जैसे कंप्यूटर हो गया मोबाइल हो गया है ना तो इन उपकरणों में जो है एम्प्लिफायर जो है लगा होता है जो सिगनल बाहर से जैसे हम मोबाइल में बात करते हैं तो जो सिगनल हमारे मोबाइल में आ रहा होता है वो सिगनल वीक हो जाता है काफी दूर से आने के कारण से तो चूंकि उसमें एम्प्लिफायर लगा होता है वो उसको क्या कर देता ह शाउन प्रवर्धित कर देता है उस सिगनल को क्या कर देता है बढ़ा देता है अब इसके बाद हम जो है धारा लाब प्रतिरोध लाब इसके बारे में देखते हैं ना सबसे पहले धारा लाब क्या होता है ठीक है धारा लाब निर्गत धारा में परिवर्तन वा निवेशी धारा में परिवर्तन के अनुपात ना को धारा लाब कहते हैं इसको बीटा से दिखाया जाता है किसे दिखाया जाता है बीटा से तो धारा लाब निर्गत धारा में परिवर्तन वा निवेशी धारा में परिवर्तन के अनुपात को क्या कहते हैं धारा लाब कहते हैं तो धारा लाब बराबर क्या हो जाएगा धारा लाग जिसको बीटा से दिखाया जाता है बराबर निर्गत धारा में परिवर्तन बटा निर्गत धारा में परिवर्तन ठीक है कलेक्टर जो धारा है वो निर्गत धारा देल आई सी है ना और निर्गत धारा जो है डेल आई बी बेज धारा ठीक नियत निर्गत ओल्टेज पर निर्गत धारा नियत निर्गत ओल्टेज नियत निर्गत ओल्टेज वी सी ठीक है VC यदी नियत है तो उस समय में निर्गत धारा में परिवर्तन बटन इविसी धारा में परिवर्तन के अनुपात को धारा लाग जिसको हम क्या कहते हैं बीटा से दिखाया जता है डेल जहां पे लिखा है ये परिवर्तन को सो करता है ठीक है परिवर्तन को दिखाता है तो जो निर्गत धारा यदी IC है और निविसी धारा IB है तो डेल IC और डेल IB के जो मान है उसका जो अनुपात है उसको क्या कहते हैं धारा लाग कहते हैं जिसको हम बीटा से दिखाते हैं ठीक है दूसरा जो होता है वह है प्रतिरोध लाग ठीक प्रतिरोध लाग किसको कहते हैं निर्गत प्रतिरोध वह निविसी प्रतिरोध के अनुपात अनुपात को प्रतिरोध लाग कहते हैं तो प्रतिरोध लाग क्या हो जाएगा? प्रतिरोध लाग बराबर निर्गत प्रतिरोध है ना? निर्गत प्रतिरोध वटा निविसी प्रतिरोध निर्गत प्रतिरोध को किसे दिखाय जाए? आर आउटपूट तो यह आर आउट अपॉन क्या हो जाएगा? आर इन आर आउट अपॉन आर इन तो यह हो जाएगा प्रतिरोध लाग ठीक है यह धारा लाग हो गया और यह प्रतिरोध लाग ठीक इसी प्रकार तीसरा है तीसरा बिंदु है वोल्टेज लाब वोल्टेज लाब निर्गत वोल्टेज में परिवर्तन निर्गत वोल्टेज में परिवर्तन वा निवेसी वोल्टेज निवेसी वोल्टेज में परिवर्थन के अनुपात को निर्गत वोल्टेज लाब कहते हैं ठीक, इसको कैसे दिखाएं? इसको दिखाते हैं A V से, तो A V is equal to क्या हो जाएगा? निर्गत वोल्टेज में परिवर्थन बटा नियसी वोल्टेज में परिवर्थन ठीक है? अब जो निर्गत वोल्टेज, निर्गत वोल्टेज क्या होता है? डेल वी सी है ना? तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं? A V is equal to हो जाएगा निर्गत वोल्टेज में परिवर्थन डेल वी सी अपॉन डेल निमे सी वोल्टेज क्या हो जाएगा? वी वी ठीक है? डेल वी सी अपॉन डेल वी वी ठीक? अब जो डेल वी और डेल वी सी का मान हम ग्याद कर लेते हैं? ठीक? इनका मान जो है पन ग्याद कर लेते हैं डेल वी सी का मान क्या हो जाएगा? आपको मालूम है कि ओम के नियम से V is equal to क्या होता है? I into R यदि निर्गत धारा I, C है और निर्गत प्रतिरोध R आउट है तो उसको कैसे लिख सकते हैं? डेल I, C into इसी को क्या लिख सकते हैं? R आउट ठीक है? यहाँ से V is equal to I, R से क्या लिख सकते हैं? V, C, डेल V, C is equal to डेल I, C into R, आउट इसी प्रकार यह जो डेल V, B दिख रहा हैं? है ना? इसको कैसे निकाल सकते हैं? डेल V, B is equal to हो जाएगा डेल I, B into R, इसी प्रतिरोध हैं? ठीक? तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ वैल्यू पूट कर दें? तो क्या मिलेगा? A, V is equal to, यहाँ पर वैल्यू पूट कर दें वो जो मान निकाले हैं, डेल I, C into R, आउट और डेल I, B into R, इन तो यह जो मान होता है, यह वाला मान, इसको हम क्या कहते हैं? धारा लाग और किसे दिखाते हैं? बीटा से और R, आउट अपान R, इन को क्या कहते हैं? प्रतिरोध लाग, तो इस तरीके से जो A, V होता है, यह वोल्टेज जो लाग होता है, वो प्रतिरोध और जो धारा लाग और प्रतिरोध लाग के गुड़न फल के बराबर होता है, ठीक है? इसी तरीके से चौंथा जो बिंदु है, वो क्या है? सब्ति लाग, है ना? चौथा जो बिंदू है वो है सक्ति लाव ठीक सक्ति लाव किसको कहते हैं निर्गत सक्ति में परिवर्तन वा निवेशी सक्ति में परिवर्तन के अनुपात को क्या कहते हैं सक्ति लाव कहते हैं ठीक है यनि सक्ति लाव बराबर क्या हो जाएगा निर्गत सक्ति में परिवर्तन वा निवेशी सक्ति में परिवर्तन ठीक है है ना तो यहां पर जो निर्गत सक्ति में परिवर्तन होता है वो होता है डेल आई सी का 2 moving into Account i ॉ इन यहां पर जो यह मान मिल रहा है यह कैसा मिल रहा है यह मान हमको प्राप्थ हो रहा है चूंकि हम जानते App on Bell I Pv अपॉल यह न बीटन होता है बीटन होता है तो क्या हो जायाग य 되면 Room बीटा का square into r out upon r in मतलब प्रती रोध लाब, तो जो सक्ती राब होता है वो धारा लाब का वर्ग और प्रती रोध लाब के गुरनफल के बराबर होता है, इस तरीके से हम जो है क्या कर सकते हैं, प्रती रोध लाब, धारा लाब, ओल्टेज लाब और सक्ती लाब के बारे में उसका वेंजक प्राप्त कर सकते हैं है ना तो आज हमने जो है इन विभीन बिंदूओं के विशय में हमने चर्चा किया ठीक है कल हम इसके आने वाले और जो है उसके विधा में बारे में उसकी विधा के बारे में हम चर्चा करेंगे है ना तो ट्रांजिस्टर जो है आज हमन धन्यवाद बच्चों हमने PNP और NPN का संकेत देखा था है कैसे बना था ये इस प्रकार से बना था इसकी बनावाट ये नीचे वारा जो इससा होता है बेस होता है ये एमिटर होता है ये वाला भाग ये वाला जो भाग होता है वो बेस होता है और ये वाला भाग क्या होता है कलेक्टर होता है किस में PNP ठीक है तो यहाँ पर जो संकेत बनता है इस संकेत में क्या होता है PNP में जो संकेत चिन लगता है यहां पर होता है अंदर की और आता है इसे B की और आता है ठीक इसी तरीके से NPN में हमने देखा था कि ये संकृत इसis तरीके से बनता है बीच में base ये emitter ये base और ये collector ठीक है तो इन दोनों में संक्यत में अंतर जो होता है PNP में जो संकेत है ना वो क्या होता है एसे B की ओर होता है और यहां पर क्या होता है B से ए की ओर बहार निकलते हैं B से प्रकार का संकेत होगा यदि कहीं संकेत चुट हैतों से हम सुधार लें